जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो ऑडियो लेक्चर सीरीज में हम आज कार्ल मार्क्स और मैक्स वेबर को देखेंगे। तो इससे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर जो है लाइव क्विज प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो आप जुड़कर प्रैक्टिस कर सकते हैं वहाँ पे प्रश्नों की, और जिसका लिंक आपको वीडियो के इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं कार्ल मार्क्स के बारे में। कार्ल मार्क्स, तो कार्ल मार्क्स का जो है जन्म 1818 में हुआ था। तो कार्ल मार्क्स को इतिहास में युग पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। कार्ल मार्क्स का पूरा नाम कार्ल हाइनरिक्स मार्क्स है। तो कार्ल मार्क्स का जो जन्म हुआ था वह जर्मनी में हुआ था और जर्मनी के राइनलैंड प्रांत में टियर नामक नगर में जो है इनका जन्म यहूदी परिवार में हुआ था। कार्ल मार्क्स पे जो है सर्वाधिक प्रभाव जो देखने को मिल जाता है वह हीगल और फ्रांसीसी दार्शनिक प्रोधो का देखने को मिलता है। तो मार्क्स जो है क्रांतिकारी साम्यवाद और समाजशास्त्र में विशेषतः ऐतिहासिक भौतिकवाद के जनक के रूप में जाने जाते हैं। और ऐतिहासिक भौतिकवाद जो टर्म है वह हीगल से प्रभावित होकर इन्होंने लिया है। मार्क्स ने जर्मनी के हीगलवाद, फ्रांस के समाजवाद और ब्रिटेन की राजनीतिक व्यवस्था संबंधित विचारों का समन्वय कर जिन अवधारणाओं और सिद्धांतों सिद्धांतों को जन्म दिया वे ही बाद में मार्क्सवाद के नाम से जानी जाती हैं। अर्थात मार्क्स ने जो भी अवधारणाएं दी हैं वह मार्क्सवाद के नाम से जानी थी जाती हैं। तो कार्ल मार्क्स जो हैं उनकी प्रमुख कृतियों के रूप में पहले हम कृतियाँ देख लेते हैं, उनकी कृतियाँ कौन-कौन सी रही हैं। तो उनकी प्रमुख कृति रही है the Holy Family with Engels 1845 में, जिस पुस्तक में इन्होंने सर्वहारा का उल्लेख किया है। दूसरी पुस्तक इनकी है द जर्मन आइडियोलॉजी. तो द जर्मन आइडियोलॉजी जो पुस्तक है इन्होंने एंगल्स के साथ लिखा है अठारह में। इस पुस्तक में इन्होंने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और ऐतिहासिक भौतिकवाद की विवेचना की है। द पॉवर्टी ऑफ फिलासफी इनकी अगली पुस्तक है जो अठारह सौ सैंतालीस में ही आई है।
और जिसमें इन्होंने सर्वप्रथम द्वंद्वात्मक ऐतिहास द्वंद्वात्मक और ऐतिहासिक भौतिकवाद के बुनियादी सूत्रों को पेश किया था। उसके बाद इनकी अगली पुस्तक जो है ज़्यादा पूछी जाती है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, या इसे मैनिफेस्टो ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी भी कहते हैं। तो यह भी पुस्तक जो है एंगल के साथ लिखी गई थी। ये जो पुस्तक है वह 1848 में आई है। उसके बाद इनकी जो अगली पुस्तक है वह the class the class conflict in France में है, जिसमें इन्होंने सर्वहारा के अधिनायकत्व के प्रसिद्ध सूत्र का प्रयोग किया है और पहली बार वर्ग संघर्ष की बात इन्होंने इस पुस्तक में की है। इसके बाद इनकी अगली पुस्तक है प्री कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक परफॉर्मेंस, और देन इन्होंने एक contribute of critique of political economy अठारह सौ उनसठ और दास कैपिटल जो है इनकी प्रमुख पुस्तकें रहीं। तो इनकी जो पुस्तक है दास कैपिटल, दास कैपिटल में इन्होंने सर्वहारा वर्ग के ऐतिहासिक कर्तव्य के सिद्धांत को और समाजवादी क्रांति, सर्वहारा के अधिनायकत्व की गहन दार्शनिक मतलब अर्थशास्त्रीय रूप से इसकी जो है व्याख्या इन्होंने की है। और दास कैपिटल को समाजवादियों की बाइबल भी कहा जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, प्रश्न पूछा जा सकता है कि कार्ल मार्क्स की कौन सी पुस्तक है जिसको समाजवादियों का बाइबल कहा जाता है। तो कार्ल मार्क्स समाज की व्याख्या करते हैं। तो कार्ल मार्क्स हीगल के, हीगल से प्रभावित थे, उन्होंने हीगल को पढ़ा। तो हीगल का जो विचार था कि चेतना के द्वारा समाज में परिवर्तन होता है और चेतना ही समाज में उपस्थित प्रत्येक वस्तु की जन्म का कारण होता है या निर्धारण का कारण होती है, तो इसकी मार्क्स ने आलोचना की। मार्क्स ने कहा कि भौतिक पदार्थ ही हैं जो चेतना का निर्धारण करते हैं। जस्ट हीगल के विपरीत इन्होंने कहा कि भौतिक पदार्थ ही हैं जो चेतना का निर्धारण करते, करते हैं। इन्होंने समाज में परिवर्तन भौतिक द्वंद्वों का परिणाम माना है। कहा कि समा-, जहाँ हीगल करते हैं कि चेतनाओं के माध्यम से समाज में परिवर्तन होता है, वहीं मार्क्स का मानना था कि भौतिक द्वंद्वों के परिणाम के कारण समाज में परिवर्तन होता है। मार्क्स ने कहा कि जब उत्पादन, मोड ऑफ प्रोडक्शन में परिवर्तन होता है तब समाज में परिवर्तन होता है। अर्थात इन्होंने आर्थिक संरचना को, आर्थिक संसाधनों को अधिक महत्वता प्रदान की है। मार्क्स का जो विचार है उसमें इन्होंने उत्पादन प्रणाली को परिवर्तन के केंद्र में रखा है। उन्होंने उत्पादन प्रणाली के कई तत्वों की चर्चा की है। उन्होंने कहा कि उत्पादन जो प्रणाली होती है उसमें उत्पादक शक्ति होती है और उत्पादन संबंध होते हैं। उत्पादन शक्ति के अंतर्गत इन्होंने उत्पादन के साधन और योग्यता और कौशल को रखा है। उत्पादन के साधन अर्थात मीन्स ऑफ प्रोडक्शन में उन्होंने भूमि को, पूंजी को, श्रम को, कच्चा माल को, तकनीक को, अर्थात मार्क्स जो उत्पादन के साधनों में इन्होंने निर्जीव वस्तुओं को रखा है। लेकिन जो अगला उत्पादन शक्ति में योग्यता और कौशल में मार्क्स ने सजीव श्रम अर्थात श्रम शक्ति को रखा है। और उत्पादन से संबंध दो तरीके से इन्होंने बताया कि एक तो प्रोडक्शन रिलेशन इस तरह से होता है, एक तो जिसका साधन पे स्वामित्व होता है उसे इन्होंने संचित वर्ग कहा, और जो साधन पे स्वामित्व नहीं होता है अर्थात जिनका साम उत्पादन साधन पर नियंत्रण नहीं रहता है उसे इन्होंने वंचित वर्ग कहा है। मार्क्स ने कहा, मार्क्स जो थे उस समय जो है सामंतवाद का अंत हो रहा था और पूंजीवाद का उदय हो रहा था, अर्थात पूंजीवादी समाज से वह जुड़े हुए थे, तो उनकी विचारधारा उसी तरह की बनी थी। उन्होंने पूंजीवाद में देखा कि सर्वहारा वर्ग जो और बुर्जुआ वर्ग का संबंध होता है। उन्होंने कहा सर्वहारा वर्ग और बुर्जुआ वर्ग का जो संबंध होता है वह कैश नेक्सस नगद संबंध में होता है, अर्थात नगद संबंध होता है कि बुर्जुआ और सर्वहारा के बीच जितना काम उतना पैसा वाला संबंध होता है। इसके अतिरिक्त कोई अन्य सामाजिक सांस्कृतिक संबंध इनके बीच नहीं होता था। उन्होंने कहा पूंजीवादी समाजों से पूर्व के समाजों में ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती थी। इन्होंने कहा समाज के सभी संबंधों में बाइनरी अपोजिशन का संबंध होता है, जिसमें प्रत्येक दो संबंध एक दूसरे से पूरक न होकर एक दूसरे के परस्पर विरोधी होते हैं। इन्होंने कहा प्रत्येक समाज में जो भी वर्ग पाए जाते हैं वह दो एक दूसरे के सहयोगी न होकर आपस में पूरक या बाइनरी अपोजिशन अर्थात विरोधी होते हैं। और जो इन्होंने कहा कि हमेशा इनमें संघर्ष बना रहता है और समाज में जो भी परिवर्तन होता है इन वर्गों के बीच संघर्ष होने के कारण जो है परिवर्तन होता है। इसी को इन्होंने जो है संघर्षवाद या वर्ग संघर्ष कहा है। इनका एक स्टेटमेंट है कि अब तक के ज्ञात सभी समाजों में क्या है, संघर्ष या वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है।
इन्होंने समाज के विकास के पांच क्रम बताए हैं, जिसमें क्रम इनका मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है, क्रम क्योंकि बार बार पूछा जाता है, जिसमें इन्होंने क्रम बनाया आदिम साम्यवाद या आदिम समाज कह लीजिए। दूसरा इन्होंने बताया दासत्व या दासत्व या प्राचीन समाज। तीसरा इन्होंने बनाया बताया जो है सामंती सामंतवादी समाज। और चौथा इन्होंने पूंजीवाद पूंजीवादी समाज को बताया है। और पांचवा जो इन्होंने बताया कि साम्यवाद आएगा। पूंजीवाद के में वर्ग संघर्ष जब होगा तो वर्ग संघर्ष होने के बाद साम्यवाद आएगा। तो ये पांच प्रकार के क्रम से समाज का विकास हुआ, जिसमें इन्होंने आदिम समाज में को वर्ग विहीन समाज देखा, अर्थात इस समाज में खाद्य संग्राहक और शिकारी रहते थे, जिसे इन्होंने वर्ग समाज देखा। दासत्व या प्राचीन समाज में पहली बार इन्होंने कहा कि सर्वप्रथम वर्ग का अस्तित्व आया, जब जिनका कृषि भूमि पर अधिकार हो जाता था वह भूमि के स्वामी हो जाते थे, और जिनका नहीं अधिकार होता था उनको दास बनाकर उस भूमि पर कार्य करवाते थे। चौथा उन्होंने सामंतवादी समाज बताया, जिसमें कृषि जो है उच्च स्तर में थी और पशुपालन भी पाया जाता था। इसमें सामंत और कृषि दास देखने को मिलते थे, दो वर्ग। उसके बाद चौथा इनका जो है पूंजीवाद वादी समाज है। तो पूंजीवाद में इन्होंने उद्योग और मशीनों को दे रखा है, और इसमें कहा कि दो वर्ग पाए जाते हैं, एक बुर्जुआ दूसरा सर्वहारा, अर्थात जिनका उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण होता है उसे इन्होंने बुर्जुआ कहा है, और जिनका नियंत्रण नहीं होता है या वंचित वर्ग जो होते हैं इसे इन्होंने सर्वहारा वर्ग की संज्ञा दी। आगे ये बात करते हैं अधोसंरचना। अधोसंरचना या सब या इंफ्रास्ट्रक्चर इसको इन्होंने कहा। मार्क्स ने अधोसंरचना के अंतर्गत अर्थव्यवस्था उत्पादन प्रणाली को रखा है और कहते हैं कि पदार्थ निर्धारित करता है कि चेतना विचार का स्वरूप कैसा होगा, न कि चेतना यह बताएगी कि भौतिक तत्व कैसा होगा। तो इन्होंने हीगल का जो है संशोधन करते हुए कहा है कि हीगल सिर के बल खड़े थे, मैंने उन्हें पैरों के बल किया है। किस लिए? क्योंकि हीगल मानते थे कि चेतना से भौतिक तत्वों का निर्माण हुआ है या निर्धारण होता है, लेकिन मार्क्स कहते हैं कि भौतिक तत्व अर्थात जो चीज़ें हमें सामने दिखाई देती हैं उस आधार पे हमारे विचार बनते हैं। तो इस तरह की बात जो है मार्क्स करते हैं, कहते हैं कि जब भौतिक तत्व ही हमारे विचारों का निर्धारण करते हैं।
मार्क्स के अनुसार जो था कि विचार अस्तित्व का निर्धारण नहीं करते हैं, बल्कि अस्तित्व चेतना या विचार का निर्धारण करती है। इन्होंने कहा कि अधोसंरचना होती है जो अधिसंरचना का निर्धारण करती है। इन्होंने कहा कि स्वयं मस्तिष्क शरीर की उपज है, मस्तिष्क शरीर की उपज है, न कि शरीर मस्तिष्क की, अर्थात वस्तुएँ चेतना का निर्धारण नहीं करती है, सॉरी वस्तुएँ चेतना का निर्धारण करती हैं, चेतना वस्तुओं का निर्धारण नहीं करती है। इसी अवधारणा को ऐतिहासिक भौतिकवाद के नाम से जाना जाता है। इन्होंने कहा कि जब जब समाज में भौतिक अवस्था में परिवर्तन आएगा तब तब इतिहास बदलेगा, अर्थात समाज में परिवर्तन होगा। और इसको इन्होंने यूरोपीय समाज के अध्ययन के संदर्भ में बताया और उसमें इन्होंने यही आदिम समाज, दासत्व, प्राचीन समाज, सामंतवादी समाज और पूंजीवादी समाज को इस आधार पर जो है इन्होंने व्याख्या की है। दूसरा इन्होंने बताया यहाँ पे जो अधिसंरचना की बात की है, अर्थात सुपर स्ट्रक्चर। सुपर स्ट्रक्चर की बात के अंतर्गत मार्क्स धर्म, कानून, संस्कृति, शिक्षा, परिवार, विवाह, नातेदारी आदि को रखते हैं। इन्होंने कहा कि जहाँ जिस तरह की अधोसंरचना अर्थात उत्पादन या उत्पादन या आर्थिक प्रणालियाँ जैसी रहेंगी वैसा ही वहाँ के धर्म, कानून, संस्कृति आदि का निर्माण होगा, अर्थात अधिसंरचना ही अधोसंरचना के निर्माण के का कारक होती है। मार्क्स ने कहा कि प्रत्येक समाज में दो वर्ग पाए जाते हैं, कुछ का उत्पादन के साधनों पर कंट्रोल होता है, कुछ का नहीं, तो संचित वंचित वर्ग हो गया। उसके बाद कहते हैं कि वर्ग संघर्ष कैसे होता है, उसको हम इस तरह से देखते हैं। वर्ग संघर्ष, इन्होंने कहा कि पूंजीवादी समाज में दो प्रकार के वर्ग हैं, एक संचित वर्ग, एक वंचित वर्ग। तो संचित वर्ग पहले उसमें वर्ग चेतना का अभाव रहता है। जब वर्ग चेतना का अभाव होता है तो उस श्रेणी को इन्होंने कहा कि class for in self, C L A class in for in self, class for in self कहा।
तो पहली अवधारणा कहा कि अपने आप में वर्ग। तो जब अपने आप में वर्ग की अवस्था में व्यक्ति रहता है तो उसमें चेतना का अभाव होता है, वर्ग चेतना का अभाव होता है, अपने हितों के प्रति चेतना का अभाव होता है। तो इन्होंने कहा कि व्यक्ति जब अपने हितों के प्रति चेतन सचेत होगा, हितों और अधिकारों के प्रति सचेत होकर सदैव उसको प्राप्त करने के लिए तत्पर रहेगा, तब वह अपने आप के लिए वर्ग हो जाएगा, क्लास फॉर इट सेल्फ हो जाएगा। पहले क्लास फॉर इन सेल्फ था, उसके बाद बाद में यह क्लास फॉर इट सेल्फ की श्रेणी में आ जाएगा, अर्थात अपने आप में वर्ग के लिए। तो जब अपने आप में वर्ग की स्थिति आएगी, वर्ग चेतना आएगा, तो व्यक्ति क्या करेगा? क्रांति करेगा, वर्ग संघर्ष करेगा। तो इस संदर्भ में मार्क्स कहते हैं कि तब सर्वहारा वर्ग जो होगा वह चेतना स्तर समान हो जाएगा, तब वह क्रांति करेगा, और जो क्रांति करेगा तब वह पूंजीवादी व्यवस्था को उखाड़ फेंकेगा। इन्होंने कहा कि सर्वहारा, सॉरी, मार्क्स के शब्दों में कहते हैं कि सर्वहारा वर्ग जो है उसके पास होने के लिए बेड़ियों के अलावा और कुछ नहीं है, और तथा पाने के लिए पूरा संसार पड़ा हुआ है। तो यह उनका स्टेटमेंट है, कभी-कभी पूछा जाता है। इन्होंने कुछ अन्य शब्दों का जैसे प्रयोग किया है, पूंजीपतियों के लिए अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक अर्थात सर्वहारा वर्ग को बहुसंख्यक कहा है। इन्होंने संघर्ष हिंसक और क्रांतिकारी होगा इसकी बात की है। इन्होंने कहा कि वर्ग, कुछ अन्य वर्ग भी समाज में पाए जाते हैं जिसको इन्होंने पेट्टी बुर्जुआ कहा है। क्या कहा? पेट्टी बुर्जुआस। आदि वर्ग जो है ध्रुवीकरण की स्थिति में सर्वहारा के साथ मिल जाएंगे, अर्थात ध्रुवीकरण जब होगा तो पेट्टी बुर्जुआ सर्वहारा वर्ग के साथ मिलकर क्या करेंगे? क्रांति का कारण बनेंगे। इसको सिंपल टर्म में समझते हैं। तीन वर्ग हो गए, एक हो गया संचित वर्ग अर्थात जिसका उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण है, दूसरा हो गया वंचित वर्ग, तीसरा यहाँ पे जो है पेट्टी बुर्जुआ। तो पेट्टी बुर्जुआ की जब एक तो है इसका उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण है, दूसरा यह शोषित वर्ग है, इसका शोषण ये कर रहा है, तो पेट्टी बुर्जुआ जो है बीच का वर्ग है, थोड़ा संपन्न है, तो लेकिन इसका धीरे धीरे जब इसकी स्थिति खराब होगी तो यह सर्वहारा वर्ग में आएगा। यह इस वर्ग की बातें भी जानेगा कि यह भी इन वर्ग का शोषण कर रहा है, तो इसको आएगा और इसके जो है वंचित वर्ग में चेतना जगाने का कार्य जो है पुट्टू बुर्जुआ वर्ग करता है। जब यह चेतना जब जगाएगा कि यह आपके पैसे को खा रहे हैं, तब चेतना से के कारण जो है वर्ग संघर्ष होगा और वर्ग संघर्ष होने के कारण जो है क्रांति करके पूंजीवाद को उखाड़ फेंकेंगे, जिससे जो है मार्क्स काल्पनिक एक साम्यवाद या समाजवाद की कल्पना करते हैं कि समाजवाद आएगा जिसपे सर्वहारा वर्गों का पूरे उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण होगा और योग्यता और कौशल के आधार पर उसको जो है वहाँ पर कार्य मिलेगा। मार्क्स ने परिवार, राज्य, धर्म को पूंजीपतियों का पोषक माना है और इन्होंने कहा कि धर्म और कुछ ना होकर एक शोषण का माध्यम है। उन्होंने कहा कि धर्म एक अफीम है, धर्म सर्वहारा वर्ग के लिए अफीम का कार्य करता है। धर्म के संदर्भ में इनका एक कथन है कि धर्म पीड़ित लोगों की आह है, एक बेदिल दुनिया की भावना है, आत्मविहीन स्थिति स्थितियों की आत्मा है और यह जनसाधारण के लिए अफीम है। तो ये जितने स्टेटमेंट है डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक बार फिर से हम रिपीट के कर देते हैं कि धर्म पीड़ित लोगों की आह है, एक बेदिल दुनिया की भावना है, आत्मविहीन स्थितियों की आत्मा है और जनसाधारण के लिए अफीम का कार्य जो है धर्म करता है, ऐसा मार्क्स मानते हैं। तो इनका अगला स्टेटमेंट है, अपनी पुस्तक कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में इन्होंने बताया कि अभी तक के समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है। एक चीज़ और यहाँ पे पूछता है इस वर्ग संघर्ष में, जो क्रम पूछता है तो क्रम इस तरह से है कि इन्होंने कहा वर्ग संघर्ष के सूत्र के रूप में भी क्रम पूछता है, तो इन्होंने कहा पहले वर्ग चेतना आएगी, वर्ग चेतना के बाद वर्ग का ध्रुवीकरण होगा, ध्रुवीकरण होगा, फिर वर्ग में एकता होगी, वर्ग एकता की बात कही है फिर इन्होंने, ये तीन चीज़ें हो गई। वर्ग एकता के बाद इन्होंने कहा कि जब एकता आ जाएगी तो वह वर्ग संघर्ष होगा, वर्ग संघर्ष होने के बाद इन्होंने कहा, या सर्वहारा क्रांति वर्ग संघर्ष को कह सकते हैं, तो कहा कि समाजवाद आएगा, समाजवाद। और समाजवाद के बाद की स्थिति को इन्होंने साम्यवाद की बात कही है। अगर अंग्रेजी में इसको कहें तो पहले क्लास कॉन्शियसनेस होगा, फिर क्लास पोलराइजेशन होगा, फिर क्लास सॉलिडिटी होगा, फिर क्लास कन्फ्लिक्ट होगा, फिर उसके बाद सोशलिज्म होगा, फिर कम्युनिज्म होगा। तो इस तरह से एक बार पूछा गया है यह क्रम, तो आप ध्यान रखेंगे। एक बार हम फिर से बता दे रहे हैं कि वर्ग चेतना होगी, वर्ग चेतना के बाद वर्ग का ध्रुवीकरण होगा, वर्ग एकता होगा, फिर वर्ग संघर्ष होगा, फिर समाजवाद, फिर साम्यवाद। अब एक चीज़ और पूछी जाती है, इन्होंने एक अदर अर्थात उत्पादन प्रणाली के आधार पर चार प्रकार के समाजों की चर्चा की है, जिसमें इन्होंने एशियाई समाज की बात की है, प्राचीन समाज की बात की है और सामंतवादी समाज की बात की है। उसके बाद पूंजीवादी समाज की बात इन्होंने की है। स्वामित्व के आधार पर चार समाजों की उल्लेख की है, आदिम समाज, प्राचीन समाज, सामंतवादी समाज और पूंजीवादी समाज। और इन्होंने जो क्रम प्रस्तुत किया कि पहले आदिम समाज आया, यह भी पूछा जाता है कि पहले आदिम समाज आ गया, उसके बाद एशियाई समाज की बातें करते हैं, उसके बाद प्राचीन समाज, उसके बाद इन्होंने सामंतवादी समाज की बात की है, फिर पूंजीवादी समाज, फिर उसके बाद साम्यवाद की बात इन्होंने किया है। इन्होंने एशियाई समाज की निम्नलिखित विशेषताओं की चर्चा की है कि एशियाई शहरों का विकास जो है उत्पादन पद्धति नहीं बदल सका है। इन्होंने कहा कि एशियाई शहरों का जो है विकास उत्पादन पद्धति के कारण नहीं बदला है। सामुदायिक स्वामित्व देखने को मिलता है। व्यक्तिगत संपत्ति का जो है अभाव इन्होंने पाया है एशियाई समाज, अर्थात भारत, चीन जैसे समाजों की इन्होंने एशियाई समाज में रखा है। उसके बाद कहा कि कृषि कार्य राज्य के हाथों में होता है। कृषि कार्य के लिए जो सिंचाई के साधन होते हैं उनका नियंत्रण राज्य के हाथों में होता है। गांव जो है स्वावलंबी होते हैं। उसके बाद कृषि दस्तकारी आदि का गठन जो है एशियाई समाजों में देखने को मिलता है। तो इसकी इन्होंने चर्चा की है। अगला जो इनका कॉन्सेप्ट है वह अलगाव का है, एलिनिएशन। एलिनिएशन।
तो इस अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग रूसो ने अपनी पुस्तक the theory of social contract में किया है। इनके अनुसार समाज अपनी इच्छाओं को व्यक्ति पर आवश्यकता से अधिक आरोपित करता है, जिसके कारण से व्यक्ति में अलगाव की भावना जन्म होती है। तो यह स्टेटमेंट जो है रूसो का है कि समाज में अपनी इच्छाओं को व्यक्ति पर आवश्यकता से अधिक जब आरोपित किया जाता है तो व्यक्ति में अलगाव की भावना जन्म लेती है। समाज में व्यक्ति की मूल आकांक्षा स्वतंत्रता विरोधी होती है तथा शोषण व दमन करती है। फलस्वरूप व्यक्ति अपने को विमुख हो जाता है। अलगाव का शाब्दिक अर्थ जो है वह स्व से अलगाव होता है। वहीं हीगल कहते हैं कि अलगाव जो होता है वह ईश्वर से विरक्ति है। इन्होंने अलगाव को मनोवैज्ञानिक गड़बड़ी का कारण माना है। किसने? हीगल ने। हीगल ने अलगाव को मनोवैज्ञानिक गड़बड़ी का कारण माना है। उसके बाद हॉब्स आ जाते हैं, तो हॉब्स का भी विचार जो है रूसो से मिलता जुलता है। इन सब विचारों की जो है आलोचना मार्क्स कहते हैं। मार्क्स कहते हैं कि सभी समाजों में अलगाव देखने को मिलता है, लेकिन औद्योगिक समाज में अलगाव जो है अपने चरम सीमा पे पहुंचा है। मार्क्स कहते हैं मनुष्य एक सृजनशील प्राणी है। सृजनशील प्राणी इन्होंने माना है। कहा कि वह अपने सृजनशीलता की संतुष्टि प्राप्त करता है, जिससे वस्तु का वह निर्माण करता है और उसे श्रम का वस्तुकरण, ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ लेबर कहते हैं। लेकिन औद्योगिक समाजों में क्या हो गया कि सृजन का कार्य मशीन करने लगी है। अब श्रमिकों के श्रम का अवस्तुकरण या डिसऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ लेबर हो रहा है। ऐसा कौन कहते हैं? मार्क्स कहते हैं कि आज व्यक्ति क्या हो रहा है, उसका श्रम विभाजन कर दिया गया है। वह केवल एक ही काम, जैसे मान लीजिए कोई एक व्यक्ति होता था, वह पूरा जूते को डिजाइन करता था। जूते का उदाहरण ले लेते हैं। पहले क्या होता था, मोची जो होता था वह पूरे जूते को स्वयं बनाता था। लेकिन इन्होंने कहा कि औद्योगिक समाज आ जाने के कारण अब क्या होता है कि मोची ना कि मशीन जूते बना रही है, तो उसका अलग-अलग पार्ट जो है मशीन बना रही है, जिसमें मशीन चलाने के लिए तो लेबर या श्रमिक वहाँ पे खड़ा है, लेकिन उसकी सृजनशीलता इसमें नहीं दिखाई देती है उसके वस्तु में। तो इन्होंने वस्तु के तो जब उसकी सृजनशीलता वहाँ क्षीण होती जाती है तो वह उससे अपना जो है लगाव नहीं महसूस करने पर, किसी वस्तु जो उत्पादित करता है उससे लगाव वह नहीं महसूस करता है, जिस कारण से वह अलगाव महसूस करने लगता है। तो इन्होंने चार प्रकार के अलगाव के चरण की चर्चा की है कि पहले तो व्यक्ति की उत्पादन प्रक्रिया से अलगाव होगा, अर्थात सृजनशीलता के कारण उसका उत्पादन के प्रक्रिया से अलगाव हो जाएगा। फिर उत्पादन से होगा, उत्पादन अर्थात शोषण के कारण जब पूंजीपति उसको उसके कार्य का उचित मूल्य या अतिरिक्त मूल्य नहीं प्रदान कर रहा है तो शोषण के कारण उसका उत्पादन से अलगाव हो जाएगा। मालिक से प्रतिस्पर्धा, मालिक से जो है उससे हमेशा अपने हितों के लिए टकराव बना रहेगा, जिस कारण वह अलगाव हो जाएगा। फिर कुछ दिनों बाद वह चौथे चरण में अपने आप से अलगाव हो जाएगा। इन्होंने कहा जब उपयुक्त तीनों चरणों में असफल होने के बाद व्यक्ति अपने आप से भी अलगाव महसूस करने लगता है। अन्य अलगाव के संबंध में मैक्स वेबर ने अलगाव को नौकरशाही व्यवस्था में कहा कि नियमों के अधिक बल देने के कारण नौकरशाही में सृजनशीलता समाप्त हो जाती है, जिसके फलस्वरूप जो है अलगाव होता है। मिल्स भी कहते हैं कि आज व्यक्ति क्या है, वो एक वस्तु की तरह व्यवहार कर रहा है, जिस कारण वह अलगावित हो रहा है। आधुनिक समाज में वस्तु का स्थान व्यक्ति ने ले लिया है, जिस कारण से वह अलगाव महसूस करता है। वहीं ए एम सीमान है, जिन्होंने पांच श्रेणियों में अलगाव की बात की है। एक शक्तिहीनता, अगर किसी के पास शक्ति नहीं है या किसी व्यक्ति को प्रभावित नहीं कर सकता है तो अलगावित महसूस करता है। प्रतिमानहीनता होता है, जब समाज में अराजकता आ जाती है तब अलगाव होता है। अर्थहीनता, जब व्यक्ति का महत्व किसी के लिए नहीं रह जाता है, अर्थात जैसे कोई आज के समय में वृद्ध व्यक्ति हो गए हैं, आज समा, समाज ऐसा होते जा रहा है कि वह वृद्धों को उतना महत्व नहीं दे रहा है, जिस कारण से वह वृद्ध व्यक्ति अपने आप को उस समाज या उस परिवार में अर्थहीन समझने लगता है, मीनिंगलेस समझने लगता है, तो वह अपने आप को अलगावित महसूस करने लगता है। चौथा, सामाजिक पृथक्करण। सामाजिक पृथक्करण जैसे कैदियों को जेल में डाल दिया जाता है तो वह सामाजिक पृथक्करण होने के कारण अलगावित महसूस करते हैं। और पांचवा स्टेज इन्होंने बताया यम सीमान जी ने कि आत्म उदासीनता, स्वयं से जब व्यक्ति उदासीन हो जाता है तब वह अपने आप को अलगावित महसूस करता है। आगे जो है इनका जो है ब्लाउनर है, जो अगले थिंकर हैं, ब्लाउनर कहते हैं कि अलगाव जो है यू कर्व पद्धति के माध्यम से होता है। उन्होंने कहा जितना मशीनीकरण बढ़ता जाएगा उतना ज़्यादा अलगाव होता जाएगा, और जितना मशीनीकरण कम होगा उतना अलगाव भी कम होगा। ये उनका, और इन्होंने इस अलगाव को सिद्धांत को यू कर्व पद्धति द्वारा जोड़ा है।
इन्होंने कहा कि ब्लाउनर जो है, इन्होंने कहा कि हथकरघा कुटीर उद्योग में अलगाव कम पाया जाता था, जबकि औद्योगिक समाजों में अलगाव अधिक पाया जाता है। अब कार्ल मार्क्स के संबंध में कुछ अन्य जो है तथ्य इस तरह से हैं, जो कि इस बार शायद पूछा गया था एग्जाम में कि डिवाइड किया गया था श्रमिकों को किस तरह के श्रमिक पाए जाते हैं। तो जो किराया लेता है उसे भूस्वामी कहते हैं, ओनर ऑफ लैंड। जो लाभ लेता है उसे पूंजीपति कहते हैं, ओनर ऑफ प्रॉफिट। जो वेतन लेता है उसे श्रमिक कहते हैं, ओनर ऑफ लेबर। तो पूंजीवादी समाज में तीन वर्गों को विभाजित इस तरह इन्होंने की है। इन्होंने कहा पूंजीवादी समाज में इस समय एक नई व्यवस्था हो गई है। लैंड वाला जो अर्थात जो किराया लेता है भूस्वामी जो है वह नगण्य हो गया है। ओनर ऑफ द प्रॉफिट अर्थात जो लाभ लेता है पूंजीपति वर्ग, वह इस समय पूरे समाज को नियंत्रित करता है। अर्थात इन्होंने लास्ट में आकर यही कहा कि पूंजीवादी, पूंजीपति और सर्वहारा वर्ग दो ही कार्यशील वर्ग रह गए हैं। एक अन्य स्थान पर जो है इन्होंने सात वर्गों की चर्चा की है। अपनी पुस्तक revolution and counter revolution in Germany में इन्होंने सात वर्गों की चर्चा की है, जिसको इन्होंने बताया कि सामंत या भूस्वामी, बुर्जुआ या पूंजीपति, पतित बुर्जुआ, संपन्न व मध्यम कृषक, दरिद्र कृषक, सर्वहारा और लंपट वर्ग। सामंत या भूस्वामी में जिसका भूमि पर स्वामी होता है, बुर्जुआ या पूंजीपति जिसका पूंजी या उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व होता है, पतित बुर्जुआ जो जो है पतित बुर्जुआ वह होता है जो कि पूंजीपति मतलब छोटा पूंजीपति पतित बुर्जुआ को कह सकते हैं। संपन्न व मध्यम कृषक कहा है इन्होंने किसको? कुछ ऐसे छोटे छोटे संपन्न और मध्यम कृषक हैं जिनको जो अपने खुद के ज़मीन पर अपना खेती करते हैं, वह उसे इन्होंने संपन्न या मध्यम कृषक कहा। उसके बाद दरिद्र कृषक कहा। दरिद्र कृषक उसे कहा जो कि दूसरों के ज़मीन पर कार्य करता है या अधिया बोता है, इस तरह के कृषकों को इन्होंने दरिद्र कृषक कहा। दूसरा इन्होंने कहा सर्वहारा वर्ग, जो मिलों में या कारखानों में का दास श्रमिकों के रूप में कार्य करता है, उसे इन्होंने सर्वहारा वर्ग कहा है। और उसके बाद आता है लंपट सर्वहारा। लंपट सर्वहारा मतलब ऐसे सर्वहारा जिनकी स्थिति काफ़ी खराब है, अर्थात जिनको भोजन भी ठीक रूप से नहीं मिलता, इसको इन्होंने लंपट सर्वहारा कहा है।
तो कार्ल मार्क्स ने कुछ वर्ड प्रयोग किए हैं, तो जैसे बुर्जुआकरण शब्द का प्रयोग उन्होंने कहा, तो बुर्जुआकरण जब श्रमिकों की स्थिति बेहतर होने लगती है तो उसे बुर्जुआकरण कहते हैं। तो गोल्डन थ्रप ने सर्वप्रथम इसकी अवधारणा को प्रयोग किया था बुर्जुआकरण को। उसके बाद सर्वहाराकरण कार्ल मार्क्स ने कहा कि जब पतित बुर्जुआ सर्वहाराओं के साथ मिल जाता है तो उसका जो है सर्वहाराकरण हो जाता है। जी। तो सर्वहाराकरण जब गरीबी, अधिक गरीबी बढ़ने लगे की प्रक्रिया में हो, पूंजीपतियों की तुलना में लगातार गरीबी होते जा रहे हों, पूंजीपति अर्थात मध्यम वर्ग जब निम्न वर्ग के लक्षण आने लगते हैं तब यह प्रक्रिया सर्वहाराकरण के रूप में जानी जाती है। मार्क्स ने इसे दरिद्रीकरण भी कहा है। उसके बाद पेट्टी बुर्जुआ शब्द का इन्होंने प्रयोग किया है। तो पेट्टी बुर्जुआ इन्होंने छोटे पूंजीपतियों को कहा है, न तो श्रमिक जो, जो खुद के कार्य स्वयं से करते हैं, किसी श्रमिकों को वह अपने यहाँ नियोजित नहीं करते हैं, जैसे दुकानदार, ठेले या छोटे पूंजीपति, इसे उन्होंने पतित बुर्जुआ कहा है। अगला इन्होंने नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी की बात की है। तो इस अवधारणा का प्रयोग कहा कि ऐसे भ्रष्ट पूंजीवादी समाज जो चरम व्यक्तिवादिता तथा भौतिकवादिता पर आधारित होता है, जिसके परिणाम स्वरूप संघर्ष व दुर्गति उत्पन्न हुई है, जिसे नियंत्रित करने के लिए राज्य की आवश्यकता होती है, उसे इन्होंने नागरिक समाज कहा है। कार्ल मार्क्स की जो मृत्यु हुई है वह 14 मार्च अठारह सौ तिरासी में हुआ है। तो इनकी अन्य अवधारणाएँ हैं जैसे अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। तो इन्होंने कहा अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत वह होता है जो पूंजीपति लाभ कमाता है, वह अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत होता है। सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में इन्होंने वर्ग संघर्ष की बात कही है। तो ये इनके कार्ल मार्क्स की कुछ अन्य पुस्तकें इस प्रकार हैं। गरुंड्राइज, ग्रू गुंड्राइज जो है अठारह सौ उनतालीस में, these are Feuerbach अठारह सौ अट्ठासी में, critique of the Gotha programme अठारह सौ इक्यानवे में। तो यह ये पुस्तकें हैं जो कि हम लोग प्रॉपरली नहीं जानते हैं, तो इसलिए बता रहे हैं क्योंकि कार्ल मार्क्स से कई बार अननोन पुस्तकें एग्जाम में पूछी गई हैं। उसके बाद द एटीथ अठारहवीं Brumaires of the Louis Bonaparte लुइस बोनापार्ट जो है एटीन सेंचुरी में जो बार्मन बोनापार्ट थे उस पर इन्होंने अठारह सौ बावन में लिखा था। उसके बाद wage of labour and capital अठारह सौ उनचास में इनकी पुस्तक रही है। The civil war in France अठारह सौ इकहत्तर में। उसके बाद गॉड ऑफ मनी इनकी जो है अठारह सौ चौरासी में इनकी प्रकाशित पुस्तक रही है। उसके बाद ये बात करते हैं the civil war in the United State with Friedrich Engels इन्होंने के साथ लिखा है। Critique of Hegel philosophy of right 1927 में प्रकाशित पुस्तक, सॉरी 1927, हाँ 1927 में प्रकाशित हुई थी यह पुस्तक, जो कि इनके मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई है, क्योंकि पूछा गया था एग्जाम में कि मृत्यु के बाद कौन सी पुस्तक प्रकाशित हुई है। उसके बाद सेलेक्टिंग राइटिंग है इनकी पुस्तक एक। उसके बाद on the Jewish question, Jewish question 1844 में। उसके बाद Karl Marx on India with Engels के साथ लिखा है, यह भी 2006 में प्रकाशित हुई है। The sociologist of revolution Engels के साथ इन्होंने लिखा है, 1956 में प्रकाशित हुई है। और हेरबोगट 1860 में, और Marx on religion, Marx on religion ये जो है इनकी कुछ अदर पुस्तकें हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछी जाती रही हैं। नया टर्म आया है कि नई नई पुस्तकें पूछी जा रही हैं थिंकर से रिलेट करके, जो कि पहले नहीं पूछा जाता था, लेकिन अब कहीं से भी कुछ भी पूछ। तो नेक्स्ट थिंकर है मैक्स, मैक्स वेबर। तो मैक्स वेबर जो है इनका जन्म जो है अठारह सौ चौंसठ में हुआ है, मृत्यु जो है 1920 में हुई है। तो मैक्स वेबर जर्मनी के समाजशास्त्रियों में कार्ल मार्क्स के बाद सर्वाधिक प्रसिद्ध समाजशास्त्री माने जाते हैं। तो इन्होंने समाजशास्त्र को कल्पना से निकालकर वास्तविक धरातल पर उतारने का जो प्रयास काम्टे, स्पेंसर, मार्क्स, दुर्खीम ने किया है, उसी आधार पे मैक्स वेबर जो है इस नाम की कड़ियों में अगली कड़ी या थिंकर के रूप में जाने जाते हैं। मैक्स वेबर को कार्ल मार्क्स का भूत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कार्ल मार्क्स का भूत, कार्ल मार्क्स का भूत मैक्स वेबर को कहा जाता है।
और इनका जो जन्म हुआ था वो 21 अप्रैल अठारह सौ चौंसठ में प्रोटेस्टेंट परिवार में हुआ था। इनके पिता जो है प्रोटेस्टेंट थे और माता कैल्विन धर्म को मानने वाली थी। तो इस कारण इनमें जो है दोनों प्रोटेस्टेंट धर्म और कैल्विनवाद दोनों के विचारों का जो है देखने को मिलता है। इन्होंने जो अपनी पीएचडी की है वह 1889 में, पीएचडी इन्होंने अठारह सौ नवासी में किया है। जो इनकी पुस्तक रही है पीएचडी का विषय रहा वह history of the commercial society in the middle age जो है इनका पीएचडी थीसिस का जो है विषय रहा है। तो यह मैक्स वेबर प्रमुखतः जाने जाते हैं व्याख्यात्मक समाजशास्त्र के लिए। इन्हें व्याख्यात्मक समाजशास्त्र का पिता भी कहा जाता, पिता कहा जाता है। इन्होंने कहा कि जैसे प्राकृतिक विज्ञानों के समान हम समाजशास्त्र में भी कार्य कारण संबंधों की दृष्टि से अध्ययन कर सकते हैं, उसकी व्याख्या कर सकते हैं। इन्होंने समाजशास्त्र की विषय वस्तु के रूप में सामाजिक क्रिया को माना है। इन्होंने कहा कि सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र की विषय वस्तु के रूप में देखा। इन्होंने कहा कि जो समाजशास्त्र है वह सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। और मैक्स वेबर इससे पहले जो भी थिंकर रहे हैं उन्होंने समाज को समाज को केंद्र में रखा है, लेकिन मैक्स वेबर ऐसे थिंकर हैं जिन्होंने सर्वप्रथम व्यक्ति को अध्ययन के केंद्र में रखने का जो है प्रयास किया, या समाजशास्त्र के विषय वस्तु में व्यक्ति को केंद्र में रखते हैं। व्यक्ति कहते, इन्होंने व्यक्ति की सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन करने वाले विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र को परिभाषित किया है। इन्होंने कहा जब कोई व्यक्ति कोई भी सामाजिक क्रिया को करता है तो सामाजिक क्रिया करने के प्रति उसका कोई न कोई कारण छुपा होता है, उस क्रिया के पीछे उसका कोई न कोई जो है कारण होता है। तो उन्होंने कहा सामाजिक शोधकर्ता का उद्देश्य यह होना चाहिए कि व्यक्ति के क्रियाओं के कारणों को सम, कैसे समझा जाए, उसकी व्याख्या कैसे किया जाए। उसी बात को उन्होंने कहा कि उसी तरह हमें समाजशास्त्र की व्याख्या करना चाहिए। इसी को व्याख्यात्मक समाजशास्त्र इन्होंने कहा है। इसके लिए इन्होंने दो पद्धतियों का प्रयोग किया है, पूछी जाती हैं, वरस्टीहेन, वरस्टीहेन और आदर्श प्रारूप, आइडियल टाइप, आदर्श प्रारूप। तो ये दो प्रकार की जो है पद्धति है। तो आप लोग ध्यान रखिए, जब भी अध्ययन पद्धति की बात होगी तो वहाँ पे दो प्रकार की इन्होंने पद्धतियों की चर्चा की है सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन के लिए, एक वरस्टियन पद्धति, दूसरा आदर्श प्रारूप।
अब वरस्टियन शब्द का होता है जो अर्थ, वह व्याख्यात्मक बोध होता है। अर्थात इन्होंने कहा जब भी हम किसी कर्ता की क्रिया का अध्ययन करने जाएँगे तो उस कर्ता के स्थान पे हम अपने आप स्वयं को रखकर, उस परिस्थिति में अपने आप को रखकर उसकी क्रियाओं का अध्ययन करना चाहिए, ताकि हमें जो निष्कर्ष मिले वह सटीक मिले, जो निष्कर्ष मिले वह हमें सटीक मिले। और दूसरा इन्होंने जो अवधारणा बताई है, अरे सॉरी पद्धति बताई है, वह आदर्श प्रारूप है। तो आदर्श प्रारूप होता है, इन्होंने कहा जो सामाजिक क्रियाएँ या घटनाएँ होती हैं उनके कई प्रमुख तत्व का तत्व होते हैं, तो उन तत्वों में जो है प्रमुख तत्व जो होते हैं उनको उनको छांट कर उनका अध्ययन करना, जिससे कि उस क्रिया की पूर्णतः व्याख्या की जा सके, उसी को इन्होंने आइडियल टाइप कहा कि किसी घटना के पीछे के वे मुख्य तत्व जो उस घटना को पूर्णतः परिभाषित कर सकें, तो उसी को इन्होंने आदर्श प्रारूप कहा है। मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया, जो सामाजिक क्रिया का विस्तृत अध्ययन किया है, तो अपनी पुस्तक the so the theory of social and economic organisation में बढ़िया से उल्लेख इसका किया है। इन्होंने कहा कि जो भी क्रियाएँ करने वाला व्यक्ति होता है या व्यक्तियों के द्वारा लगाए गए क्रिया का अर्थ व्यक्तिनिष्ठ होना चाहिए। अब उदाहरण के, इन्होंने सामाजिक क्रिया उसको माना है। जैसे एक उदाहरण पूछा जाता कि दो साइकिल सवार जा रहे हैं और साइकिल सवार जब दो लोग जा रहे हैं, उन्होंने एक दूसरे के तरफ देखा और कोई प्रतिक्रियाएँ नहीं दी, तब वह सामाजिक क्रिया नहीं कही जाएगी। अर्थात दो साइकिल सवार हैं मान लीजिए, और ये आपस में एक दूसरे के सामने से चले गए और कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई, तो इसको सोशल एक्शन नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर जब दो साइकिल सवार हैं आपस में टकराते हैं, उसके बाद वह दोनों फाइट करने लगते हैं, तो उसको इन्होंने सोशल क्रिया किया है कि जब क्रिया प्रतिक्रिया के रूप में सामने आएगी तभी जो है सामाजिक क्रिया मानी जाती है, इन्होंने कहा है। इन्होंने एक और कहा कि सोशल एक्शन तब होगा जैसे दो व्यक्ति हैं, दोनों में कोई बात हुई और जब वह जो व्यक्ति कहना चाहता है उसी संदर्भ में यह व्यक्ति उस क्रिया का अर्थ लगाता है, तब उस संदर्भ में व्यक्ति जो अपेक्षित रहता है, जो क्रियाएँ उस तरह की प्रतिक्रिया देता है, तो इसको इन्होंने socialchange कहा अर्थात सोशल एक्शन कहा है कि क्रियाएँ जब व्यक्ति उसके अनुसार प्रतिक्रिया देगा या अर्थ को समावेश करके प्रतिक्रिया देगा तो वही सोशल एक्शन है।
इन्होंने चार चरण बताए हैं इसके। इन्होंने कहा प्रथम एक्शन में सामाजिक क्रिया किसी व्यक्तियों या व्यक्तियों के भूत, वर्तमान, भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित होना चाहिए। जैसे अब दो व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति ने किसी से लोन लिया है तो वह व्यक्ति का भूत है, लेकिन जब अपने सामने मिलते हैं, आपस में लोन के लिए झगड़ा कर लिए, तो वह जो एक्शन होगा वह उनके भूत से प्रभावित होगा, तो ऐसा कहते हैं। दूसरा, प्रत्येक प्रकार की क्रिया अर्थात बाह्य क्रिया सामाजिक नहीं कही जा सकती। तो यह सीधा सीधा पूछा गया है प्रश्न ugcnet एग्जाम में कि मैक्स वेबर ने सभी प्रकार की क्रियाओं को क्या सामाजिक क्रिया माना है, तो नहीं। तो सभी प्रकार की क्रियाएँ सामाजिक क्रियाएँ नहीं कहा जा सकती यदि वह पूर्णतः जड़ या बेजानदार वस्तुओं द्वारा प्रभावित होती हैं। तीसरी बात इन्होंने कहा कि प्रत्येक प्रकार का संपर्क भी सामाजिक नहीं हो सकता, वह एक दूसरे के व्यवहार में अर्थपूर्ण ढंग से प्रभावित होना चाहिए। यानी उनका क्रियाएँ जो है अर्थपूर्ण ढंग से प्रभावित होंगी और संबंधित होंगी तभी क्रिया कही जाएंगी। चौथा इन्होंने बात बताया जो कि सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक, एक सी क्रिया है, अर्थात जब कोई व्यक्ति एक जैसे और जैसे सभी व्यक्ति ऑफिस जा रहे हैं, सबका नौ बजे ऑफिस जा रहे हैं, तो ये जब सब एक जैसी क्रियाएं करेंगे तो उसको हम सामाजिक एक्शन नहीं कहेंगे। हम सामाजिक एक्शन तब कहेंगे जब दो व्यक्ति होंगे, आपस में क्रिया और अंतःक्रिया करेंगे, उसको इन्होंने सोशल एक्शन कहा है। अगला इन्होंने चार प्रकार की सामाजिक क्रियाओं का उल्लेख किया है। तो चार प्रकार कौन से हैं? तार्किक या रेशनल, रेशनलेटिव एक्शन या तार्किक क्रिया। दूसरा इन्होंने मूल्यांकनात्मक या इवोल्यूशन एक्शन बताया। तीसरा भावात्मक या प्रभावात्मक इफेक्टिव एक्शन बताया। चौथा परंपरागत क्रिया या ट्रेडिशनल एक्शन बताया। तार्किक क्रिया में कहा कि लक्ष्य मूलक क्रियाएं की जो होती हैं वह औपचारिक क्रियाएं जो होती हैं उसे इन्होंने तार्किक क्रिया कहा। जैसे हम एग्जाम पास करके असिस्टेंट प्रोफेसर बनेंगे तो यह हमारा जो है तार्किक एक्शन है। दूसरा इन्होंने मूल्यांकनात्मक कहा कि जब नैतिकता, कला, धर्म आदि से प्रभावित हो होकर की जाने वाली क्रियाएं होती हैं तो उसे इन्होंने मूल्यांकनात्मक क्रिया किया। जैसे देश के लिए जान देना, किसी डूबते हुए जहाज पे कैप्टन का डूब जाना जो है मूल्यांकनात्मक क्रिया होगा। चौथा इन्होंने भावात्मक या प्रभावात्मक क्रिया इफेक्टिव एक्शन की बात की है, जिसमें इन्होंने बताया कि जो मनोभावना, संवेग, क्रोध, घृणा, शत्रुता आदि के तहत जो भी क्रियाएं की जाती हैं, जैसे हम किसी के ऊपर गुस्सा होकर उसको पीट दिए तो इसे इन्होंने भावनात्मक एक्शन में कहा है। जैसे माँ ने अपने बच्चे को चाटा मार दिया तो यह भी भावनात्मक एक्शन होता है, क्योंकि उदाहरण देकर पूछा जाता है कभी-कभी। तो माँ ने बच्चे को, पिता ने बच्चे को चाटा मारा, इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस क्रिया के अंतर्गत शामिल होगा। चौथा इन्होंने कहा कि जब हम अपने पूर्वजों का अनुकरण करते हैं क्रियाओं या प्रथाओं के माध्यम से, तब वह परंपरागत क्रिया होती है। आप किसी भी परंपरा को फॉलो करते हैं जिसके तहत व्यक्ति का सामाजिकरण हुआ होता है और कुछ अनुशस्तियाँ होती हैं, पुरस्कार और दंड होते हैं, व्यक्ति पर आरोपित होते हैं कि वह क्रियाएँ अगर परंपरा के आधार पर क्रियाएँ नहीं की गई तो उसके लिए समाज आपको दंड करता देता है। जैसे कि जाति, अपनी जाति में विवाह करना एक प्रथा है और आप अंतर्जातीय विवाह कर लेते हैं, दूसरी जाति में विवाह कर लेते हैं, तो समाज के द्वारा आपको प्रथा का पालन न करने के कारण दंड दिया जाता है, आपको समाज या जाति से बहिष्कृत कर दिया जाता है। तो इस तरह के उसके बाद इन्होंने शक्ति और सब सत्ता की बात की है। तो इन्होंने शक्ति शक्ति की बात की, कहा शक्ति का प्रयोग संरचना को स्पष्ट करने के लिए कहा कि शक्ति ही सामाजिक संबंधों का एक पहलू है जो एक दूसरे के आचरण पर अपनी इच्छा थोपने की भावना है। तो शक्ति को परिभाषित किया है कि जब दूसरे की इच्छा न होने के कारण भी फिर भी हम अपना कार्य उस व्यक्ति से करवा ले रहे हैं बलपूर्वक, तो उसे इन्होंने शक्ति कहा है। और एक आगे चलकर इन्होंने कहा कि शक्ति में जब वैधता, वैलिडिटी आ जाती है, जिसे समाज वैध वैधता प्रदान कर देता है, तो वह सत्ता बन जाती है। इन्होंने कहा शक्ति में प्रभुत्व का गुण पाया जाता है। प्रभुत्व अर्थात जिसमें आदेश देने की शक्ति होती है। दूसरा अधीनस्थ होते हैं जो कमांडेड होते हैं, जो शक्ति को जो शक्ति को मानने के लिए बाध्य होते हैं, अर्थात प्रभुत्व वाले के आदेश देने वाले का आदेश मानते हैं। तो दो पक्ष होना जरूरी है। इन्होंने कहा वह शक्ति जिसमें सामाजिक वैधता प्राप्त हो जाती है उसे प्रभुत्व या सत्ता कहते हैं। मैक्स ने वेबर ने शक्ति या सत्ता, प्रभुत्व या शक्ति के स्रोत को तीन रूपों में विभाजित किया है। वह तीन रूप हैं, करिश्माई या चमत्कारी शक्ति या सत्ता। जैसे गांधी जी असाधारण व्यक्तित्व के थे तो उनका सब फॉलो करते थे, तो वह करिश्माई व्यक्तित्व के लोग थे। हिटलर भी करिश्माई व्यक्तित्व का माना जाता है। पैगंबर, तीर्थकर, जादूगर, राजनीतिक, चिकित्सक सब जो है एक करिश्माई या करिश्मेटिक अथॉरिटी के अंतर्गत जाने जाते हैं। दूसरा है परंपरागत शक्ति। परंपरागत शक्ति में जैसे राजा का पुत्र के पास जो शक्ति होती है, राजा के मरने के बाद राजा का बेटा ही कुर्सी पे बैठेगा, इस तरह की जो है शक्ति को परंपरागत शक्ति या सत्ता कहते हैं। जैसे इंग्लैंड की रानी के बाद वहाँ के उनके बेटे चार्ल्स को अभी राजा बना दिया गया है, तो यह जो है परंपरागत सत्ता चली आ रही है। परिवार में पिता का सर्वोच्च स्थान होना, जनजातियों में मुखिया का सर्वोच्च स्थान होना, इस सब परंपरागत शक्ति या सत्ता के उदाहरण हैं। तीसरा इन्होंने बताया विधिक या तार्किक सत्ता। विधिक या तार्किक सत्ता में संविधान या कानूनों के माध्यम से प्राप्त शक्ति या सत्ता को तार्किक सत्ता कहा गया है। जैसे विधायक के पास चुनाव जीतने के बाद सत्ता आ जाती है, एक अधिकारी के पास एग्ज़ाम पास करने के बाद संविधान के तहत उसके पास शक्ति आ जाती है, प्रधानमंत्री हो गए, राष्ट्रपति हो गए, तो संवैधानिक शक्ति इनको लोगों को प्राप्त है। तो ये लोग विधिक या तार्किक सत्ता के अंतर्गत चुने जाते हैं। मैक्स वेबर कहते हैं कि सामाजिक संबंधों का जब कोई व्यक्ति ऐसी स्थिति में हो कि दूसरे का प्रतिशोध या प्रतिरोध करने पर भी अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर पाए तो वह शक्ति है। वेबर ने नौकरशाही में अलगाव की बात कही है कि जब भी व्यक्ति की सृजनशीलता नौकरशाही आ जाने पर नियमों के दबाव स्वरूप व्यक्ति की सृजनशीलता खत्म हो जाती है तो उसमें व्यक्ति अलगावित होता है, तो इसे नौकरशाही से अलगाव को जोड़कर बताया है। आज की वीडियो हम यहीं समाप्त कर रहे हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैक्स वेबर की जो है आगे का जो सिद्धांत या थियरी है उसको हम कल की वीडियो में देखेंगे। तो मैक्स के अलगाव तक की चर्चा हमने की है, उसके बाद में उनके कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को हम पढ़ेंगे। धन्यवाद।